हेलो दोस्तों मैं हूँ रविन कुमार और आप देख रहे हैं वाइफाय दोस्ट चैनल जहां तो तो सौमी और यल्मी ने भारत में रद किये लॉंच इवेंट कोरोना वाइरस है वज़ा जियां गाईज तो मैं आपको इसमें बतांगा कि किस किस फोन का मतलब इवेंट को मत रद क्या गया है तो आप इस वीडियो को पूरा दे कि कुरोना वाइरस के प्रकॉप के चलते हैं इस साल सबसे पहले सबसे बड़ा टेक्रोलोजी इवेंट मुवाइल वर्ल्ड कॉंग्रेस रद हुआ और इसके बाद गेमिंग का सबसे बड़ा इवेंट गेम डेबलप्स कॉप्रेशन भी रद किया गया अब इस सूची में कुछ नए नाम सामिल हुए है जो कुरोना वाइरस के चलते हैं अपने प्रोडेक्ट लाँच इवेंट को रद करने पर मजबूर हो गया है इसमें प्रोडांड का नाम आता है सौमी और रियल्मी सौमी ने भारत में 12 मार मार्च को आयोजित लॉंच इवेंट को रद कर दिया गया है दोनों कमपणी अब अपने फोन को ऑनलाइन लॉंच करेगी अधिकारिक सौमी इंडिया ट्यूटर हैंडल के जड़िये कमपणी के एमडी मनु कुमार जैन द्वारा हंस्ताक्ष्रित एक बयान की फोटो साजा की जिसमें भारत में करोना वारा संकरमन के मामले के सामने आने वाले हवाला देते हुए बारा मार्च को होने वाले ग्राउंड इवेंट को रद करने की जानकारे दी गई है याद दिला दे कि सौमी ने सुंबार को घोसना की थी कि कमपणी बारा मार्च को एक इवेंट में रेडमी नोट नाइन और रेडमी नोट नाइन परो लॉंच करेगी सौमी के करमचारी इनने एक दिन मद बाद मंगलवार को यह जानकर इसाजा की कि कमपणी देश भड में मार्च में कोई लॉंच इवेंट आयोजित नहीं करेगी कमपणी के कहना है कि यह फैसला कोरोना वा वाइस के सीओ माधप सेट ने वी घोसना किये की डियल्मी शिक्स और रियल्मी सिक्स परो के लॉंच के लिए आयोजित प्रोग्ष के कारकरम को रच किया गया कमपणी अब एक ओं-लाइन लाँच इवेंट आयोजित करेगी जिसमें रियल्मी इंडिया के आधिकारिक ट्य इतलिये हैं थे रियल्मी इंडिया के सीयो फ्रांसिस वांग ने इसमें वादा किया कि इनकी टिकट का पैसाए के स्पेशल गिफ्ट के द्वारा वापस दिया जाएगा तो यह थी दोस्तों सौमी और रियल्मी के बारे में एक लेटेस्ट न्यूज अगर आपको यह वीडिय का होगा इस वीडियो को लाइक करें कॉमेंट करें शेयर करें और साथी साथ अभी तक हमारे चैनल वाइफ है दोस्तों को अपने सब्सक्राइब नहीं क्या चैनल को सब्सक्राइब करकर बिल नोडिफिकेशन जरूर दबा दे तो बस आज के लिए इतना फिल मेंते हैं इस